नमस्कार, Daya.com में आपका स्वागत है।
तो ये हमारा तैयार है फ्लेवर्ड और हेल्दी chikoo milkshake.
आज हम हेल्दी और टेस्टी chikoo milkshake बनाने वाले हैं। हम जो कुछ भी खाते हैं पीते हैं तो उसे टेस्ट के साथ साथ हम हेल्दी कैसे बना सकते हैं, ये मेरी हमेशा कोशिश रहती है। मैं हमेशा यूज़फुल टिप्स आपके साथ शेयर करती रहती हूँ, तो आप वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखिए ताकि वो यूज़फुल टिप्स आप मिस नहीं करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं।
चिकु मिल्कशेक को हेल्दी बनाने के लिए इसमें हम डालने वाले हैं गुड़। की जगह आप चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमें दूध की ज़रूरत होगी और इसे हम फ्लेवर्ड बनाने के लिए इसमें हम मिक्स फ्रूट जैम का इस्तेमाल करने वाले हैं। बच्चों को ये बहुत पसंद आएगा। इसे और हेल्दी बनाने के लिए आप इसमें ये काजू, बादाम, पिस्ते का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे और फ्लेवर्ड बनाने के लिए हम इसमें डालने वाले हैं Rose syrup. हम ऊपर से गार्निशिंग के लिए इसका इस्तेमाल करने वाले हैं। ये chikoo मेरे बागीचे के हैं तो थोड़े से अनइवन शेप में हैं। तो पहले हम chikoo को अच्छी तरह से साफ करके लेते हैं, इसके छिलके निकाल कर, और इसके हम टुकड़े कर लेते हैं।
chikoo milkshake बनाने के लिए आप फ्रिज में से निकाला हुआ ठंडा दूध ही यूज़ कीजिए, इससे मिल्कशेक का फ्लेवर बढ़ जाता है।
chikoo में जो ये वाइट पार्ट होता है इसकी वजह से हमारा पॉट भी बहुत चिकना हो जाता है, तो आप थोड़ा सा इसको बाजू को निकाल के आप ले सकते हैं। इससे हमारा पॉट भी मिक्सी का ख़राब नहीं होगा।
इन छिलकों को आप फेंक मत दीजिए, इन्हें आप पौधों में, गमलों में आप डाल सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है जिससे हमारे पौधे फूलों से भरे रहते हैं। तो आप किचन वेस्ट को बिल्कुल फेंक मत दीजिए।
chikoo के टुकड़े करके मैंने मिक्सी में डाल दिए हैं। अब हम इसमें गुड़ भी डाल देते हैं। थोड़ा सा हम इसमें अभी ये जाम डाल देते हैं और थोड़े से बादाम, काजू और पिस्ता भी डाल देते हैं। और पहले हम इसे थोड़ा सा मिक्सी इसको ग्राइंड कर लेते हैं और बाद में हम इसमें दूध मिलाएंगे, नहीं तो chikoo के टुकड़े टुकड़े वैसे ही रह सकते हैं। देखिए, ये मैंने स्मूथ पेस्ट तैयार कर लिया है, बिल्कुल भी इसमें अभी टुकड़े बचे नहीं हैं। अब हम इसमें दूध ऐड कर सकते हैं। आप अपने रिक्वायर्ड क्वांटिटी के अनुसार आप इसमें दूध मिला के इसको फिर आप मिक्सी में डाल दीजिए और मिक्सी में इसको आप ग्राइंड करके ले लीजिए।
देखिए, ये हमारा मिल्कशेक तैयार हो गया।
अब हम इसे सर्व करते हैं। अगर मिल्कशेक ज़्यादा थिक हो गया हो तो आप उसमें थोड़ा सा और दूध मिला सकते हैं।
अब हम इस पर Rose syrup डालते हैं। ये Homemade Rose syrup है। इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप उसे वहाँ से ज़रूर देखिए। बहुत ही आसान है इसे बनाना और हम घर में ही सेफली विदाउट केमिकल से होममेड रोजसिरप बना सकते हैं। अब हम इसमें गार्निशिंग के लिए आपको पसंद है तो आप इसमें काजू, बादाम, पिस्ता आप इस पर डाल दीजिए। अगर बच्चों को पसंद है तो आप उस पर आइसक्रीम भी डाल के दे सकते हैं, उनको बहुत पसंद आएगा।
ये भी होममेड आइसक्रीम है।
तो ये हमारा तैयार है फ्लेवर्ड और हेल्दी chikoo milkshake.
अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी और ये वीडियो यूज़फुल लगी तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो मिलते हैं बहुत ही जल्द एक और ऐसी ही वीडियो लेकर। आप हमेशा खुश रहिए, हेल्दी रहिए।